क्या आप जानते हैं खेल के ढांचागत सुविधाओं को बढ़ाने के लिए सबसे ज्यादा बजट 608 करोड़ रुपए गुजरात को मिले और उत्तराखंड को महज 24 करोड़ में संतोष करना पड़ा। ये दो ही कारणों से हो सकता है, या तो बजट आवंटन में बड़ा भेदभाव हुआ है या उत्तराखंड के खेल विभाग में इतनी कुव्वत नहीं कि वो बड़े प्रोजेक्ट लगाकर ये बजट अपनी ओर खींच सके। इतना ही नहीं, गुजरात से कम उत्तर प्रदेश, जो आबादी के लिहाज से सबसे बड़ा राज्य है, उसको भी कम मिला है। ऐसा कब हो रहा है जब हम उत्तराखंड में ढांचागत सुविधाओं को बढ़ाने की बड़ी-बड़ी बातें कर रहे हैं? अगर हम सेंटर से पैसा नहीं ला पा रहे हैं तो ये किसकी खामी है? आप याद करिए पिथौरागढ़ के हेमराज की वो बात जिसका वो वीडियो खूब वायरल हुआ था जब उसने कॉर्नर गोल मार दिया था, पूरी दुनिया में उसकी वाहवाही हुई। लेकिन जब उससे पूछा गया कि आगे वो क्या करना चाहता है तो उसने कहा कि मैं आर्थिक तौर पे इतना सशक्त नहीं कि आगे की ट्रेनिंग जारी रख सकूं। दोस्तों, उत्तराखंड के पास प्रतिभा की कमी नहीं है, प्रतिभा यहां इतनी ज्यादा है कि अगर हम खेलों में ही ध्यान दे दें, हमारे युवा साथी, हमारी बहनें कहां से कहां इस प्रदेश को पहुंचा सकती हैं। लेकिन दुर्भाग्य देखिए कि खेल हमारी प्राथमिकता में कभी रहा ही नहीं। अगर मैं केवल हिमालयन राज्यों की बात कर लूं, हिमाचल को 38 करोड़ मिलते हैं, जम्मू कश्मीर को 28 करोड़ मिलते हैं, मणिपुर को 80 करोड़ मिलते हैं, सिक्किम जैसे राज्य को 26 करोड़ मिलते हैं और उत्तराखंड को महज 24 करोड़ रुपए मिलते हैं। ऐसा क्यों? क्या यह नहीं दर्शाता कि खेल की सुविधाओं को बढ़ाना हमारी प्राथमिकता में नहीं है? हमने खेल नीति लागू कर दी, प्राइज मनी बढ़ा दी, लेकिन बागेश्वर और टिहरी में अब तक stadium नहीं है। 11 जिलों में महज 23 stadium है और सुविधाएं ना के बराबर। ऐसे कैसे बढ़ेगा उत्तराखंड और ऐसे कैसे खेलों में अपना दमखम दिखा पाएगा उत्तराखंड? यह सोचने का विषय है। सरकार को इस पर जरूर विचार करना चाहिए।